इसलिए के सलूशन में आप समी कत्वागत है आज हम फॉर्मल लेटर को लिखने का तरीका जानेगे यह एक कमन तरीका है जिसके मात्याँ से चाहे किसी भी तरह का फॉर्मल लेटर हो लेटर टू एडिटर, लेटर टू अफिसर्स, लेटर टू विनिस्टर्स आप इसको कर सकते हैं फॉर्मल लेटर, सिबी एसी बॉर्ट क्लास नाइन एंड क्लास टेल के लिए बहुत ही इंपोर्टन होता है और यह हर बाद, हर एक जामने जरूर पुछता है और इस बाद भी इसको पुछने का 100 में 100 चास है तो यह कैसे लिखा जाए और कैसे आसानी से लिखा जाए आईए, हम समझते हैं इसका फॉर्माट और तरीका सब कुछ लेगे, बढ़े तो जो फॉर्मल लेटर होता है और आईए, आप जानते होँगे विए लेटर दो तरांते होते हैं फॉर्मल लेटर और इन फॉर्मल लेटर जो फॉर्मल लेटर होता है तो हमें ऐसी ओपिसर्स और जिनिस्टर्स या किसी भी तो आखे ओशिल बावस वगएरके बास लिखा जाता है लेकिन यह formal letter होता है वह अपने friends, family members, relatives को लिखा जाता है तो formal letter ही हम लोगों जाना है तो यह कैसे लिखा जाता है सबसे पहले इसको लिखने के लिए यहाँ पर left side में बुपर senders address होता है senders address उसके बाद senders address लिखते लेकि बाद date लिखते हैं EG state में letter लिख रहा है और उसके बाद receivers address होता है कि हम जाने के कैसे होते हैं इसके बाद और उसके बाद subject जीश टॉपिक से आमारा लेक्टर concerned है उस टॉपिक को लिखायाता है जैसे to raise the voice against violence या for repairing the damaged street या damaged road या to complain against bad condition of water scarcity electricity कुछ भी टॉपिक हो सकता है आप उसको यहाँ पर लिखेंगे subject और उसके बाद होता है sanitation sanitation लिखायाता है या तो important part होता है और उसके बाद लेटर उसका जोगी budget continuous होता है उसको यहाँ इसके लिखते हैं जिसकुछ इसे बनित रहे हैं यहाँ पर और उसके बाद यहाँ इसके बाद left side नहीं नीचे subscription या closing लिखते हैं subscription या closing subscription या closing इसे बोलते हैं इससे बता चलता है कि हमारा लेटर आप जो है स्तमा अपने बहा है और उसके बाद उसके नीचे sender's name यानि कि जो लेटर लिख रहा है वेक्ति उसका नाम इस नाम से वेक्ति ने letter of side लिखिया है तो इस तरह से इससे लिखेंगे अब जाते हैं कि sender's address ऐसे लिखेंगे भाई आपना पता लिखेंगे जैसे हम एक कुछ address लिखेंगे keyword number six गउरक्षमी गउरक्षमी शासाराप यह यह विरा sender's address हो गया है सासाराप गया और उसके बाद date इसे लिखते हैं तो date ऐसे लिखेंगे हम जैसे December 2nd 2018 इस type से लिखा जाता है तो formal letter के लिए बेहतर होता है उसके बाद जो receivers address है receivers address में ज्यदा लबाचवा नहीं लिखा जाता है जैसे the editor के बाद लिख रहा है तो the editor the editor अब मीचे पत्र का नाम लिखेंगे कौन सा news paper editor के डिटर है देसे hindustan times तो लिखेंगे यहाँ पे hindustan times और जहां से यह पब्लिश होता है उस टाउन यह से क्या नाम लिखेंगे फिर्था ताइप्स पटना subject में subject अपना लिख सकते हैं ऐसे करेंगे to complain to complain against against by condition condition of electricity तो इस तरह से अपना subject लिख सकते हैं और उसके बाद salutation salutation में क्या होता है sir madam जो भी है यह लिखेंगे salutation हो जाता है subscription या closing कैसे लिखते हैं subscription closing में यहां पे लिखेंगे yours sincerely yours sincerely या yours faithfully भी लिख सकते हैं yours faithfully तो इस तरह से आप लिख सकते हैं subscription या closing अब इसके बाद यह तो अमान लेटर का पुरा format हो गया कि किस तरह से formal letter लिखना है उसके बाद इडिटर के पास और इडिटर के पास ही हर बार cbac world class 10 में पूछते आया है और इस बार भी letter to editor भी पूछेगा इसमें कोई दो राय नहीं है तो देखिए हम बताते हैं कि कौन से common ऐसे lines है जिस topic पर भी letter हो उसको start कर सकते हैं और marks आप कुछ game कर सकते हैं आपको a specific topic का idea नहीं भी है तो आप वहां से कुछ शीच से शुरू करके उस line से और उसके बाद कुछ end में कुछ लिखते लिए और बीच में कुछ भी लिखे तो आप कम से कम half marks को game कर दी सकते हैं इसमें कोई without नहीं है जैसे letter को begin करेंगे तो यहां से बल लिखेंगे यहां से notation ही दीए किसार उसके बाद दीखेंगे यह like I am a resident of I am a resident of यहां पे आप अपना idits खिखेंगे जैसे मने लिखेंगे बाद नाबर 6 जो रखेंगे तो उसको यहां लिखेंगे उसके बाद यहां पे लिखेंगे कि I want to draw the kind attention formal language kind I want to draw the kind attention of concerned concerned authorities authorities through the article through the article क्योंकि यह क्या होता है तो इसलिए आप इसलिए आप इसलिए इसलिए तो in the prince in the context इसलिए इसलिए to to publish my issue through the article of your newspaper so that the attention of concerned concerned authority authorities may be attracted towards you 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 इतना लिदेंगे, तो क्या हो जाएगा, यह आपका लेटर का 50% marks, कोई नहीं क्याट सकता है, यह ऐसा common तरीका है, कि किसी भी formal लेटर चाहे जिस भी topic पर हो, लेटर टू एडिटर है, तो उसमें आप अपना सकते हैं, और यह वार लेटर के साथ लागी होगा, आप चाहे तो लेटर का लाइन, विजे का लाइन, को याज करने अची तरह से, आप topic आपको नहीं भी आता है, वो जिस topic पर लेटर है, तो कोई बात रही, इस से आज 60% marks लेटर में जरू गेंद कर सकते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, और विजी इस topic पर आपको वीडियो चाहिए, तक लिए्ट सकता है।